राधे राधे फ्रेंड्स, स्वागत है आपका simple and unique kitchen में। मैं आज अपनी किचन में आप सभी के लिए लेकर आई हूँ पोटैटो वेजी स्टिक्स। ये बहुत ही इजी है बनाना। इसमें हमें बिना सोडे या बिना बेकिंग पाउडर के ये बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी बनती हैं। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले मैंने तीन आलू उन्हें उबाल कर छील लिया है। इसके बाद मैंने एक बड़े मिक्सिंग बाउल में इन आलूओं को बड़ी वाली साइड से ग्रेट कर लिया है। तो हमें इन्हें तीनों आलूओं को अच्छे से ग्रेट करना है। देखें फ्रेंड्स, कुछ इस तरीके से आपको सभी आलूओं को ग्रेट कर लेना है। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच काली मिर्च, एक चम्मच चिली फ्लेक्स, एक चम्मच ऑरिगेनो, स्वाद अनुसार नमक। नमक सही से डालें क्योंकि ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स में भी होता है। इसके बाद मैंने चीज़ क्यूब लिए हैं, तीन चीज़ क्यूब्स, इन्हें मैंने ग्रेट कर लिया है। आप चाहें तो मोज़रेला चीज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद मैंने ब्रेड क्रम्स लिए हैं, मुझे ये ब्रेड क्रम्स ऐड करने हैं इसमें, तो मैंने चार चम्मच ब्रेड क्रम्स इसमें ऐड कर लिए हैं। इसके बाद मैंने लिया है कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर फ्रेंड्स हमें दो चम्मच ऐड करना है। आप इसकी जगह पर अरारोट भी ऐड कर सकते हैं। इसके बाद मैंने इस सबको हाथ की मदद से अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो देखें फ्रेंड्स, मेरी ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो इसे लाइक करें और मेरे साथ अंत तक बने रहें। इसके बाद मैंने जो डो बना था, इस डो को मैंने दो बराबर हिस्सों में बांट लिया है। अब मैं इसे बेल लूँगी। इसके लिए मैंने थोड़ी सी सूखी मैदा का इस्तेमाल किया है। अब मैं इसे हाथ की मदद से पहले इसे थोड़ा सा फ्लैट कर ले रही हूँ। उसके बाद मैं इसे बेलन से और फ्लैट कर लूँगी। तो देखें फ्रेंड्स, मैं कुछ इस तरीके से इसे फ्लैट कर रही हूँ। ज़रूरत के अनुसार आप सूखी मैदा या आटे का इस्तेमाल कर सकते हैं इसे बेलने के लिए। तो फ्रेंड्स, मेरा ये पूरा अच्छे से फ्लैट हो चुका है। हमें इसे बहुत ज़्यादा थिक या थिन नहीं करना है, इसकी कंसिस्टेंसी सही रखनी है। इसके बाद मैं एक पिज़्ज़ा कटर की मदद से इसको स्टिक्स की शेप में कट कर ले रही हूँ। तो देखें फ्रेंड्स, मैंने एक सेंटर कट किया था, उसके बाद मैं छोटी-छोटी स्टिक्स इसमें से कट कर ले रही हूँ। अब मैं इन सारी स्टिक्स को एक अलग प्लेट में निकाल लूँगी। तो इस तरीके से मैंने सारी स्टिक्स एक अलग प्लेट में निकाल ली हैं। तो देखें फ्रेंड्स, सारी स्टिक्स एकदम अलग-अलग हैं। इसके बाद मैंने एक कढ़ाई में तेल गरम कर लिया था, उसमें ये सारी स्टिक्स मैं डाल लूँगी। फ्रेंड्स, हमें तेज़ आंच में ही इन्हें डालना है जब हमारा तेल गरम हो जाए। तो देखें फ्रेंड्स, एक एक करके मैंने सारी स्टिक्स इसमें डाल ली हैं।
अब इसे थोड़ी देर के लिए ऐसे ही रहने दें और इन्हें तलने दें मीडियम फ्लेम पर, वरना ये आप अभी ना पलटें इन्हें, वरना ये टूट जाएंगे। तो फ्रेंड्स, इन्हें ऐसे ही रहने दें। फ्रेंड्स, कोशिश करें इसके लिए एक फ्लैट सरफेस वाली कढ़ाई ही लें। तो देखें ये धीरे धीरे फूल रही हैं। तब तक के लिए मैं जो मेरा बाकी का बचा डो था उसे भी हाथ की मदद से फ्लैट करके स्टिक्स बना लूँगी। लेकिन फ्रेंड्स, मैं इन्हें अभी सारी स्टिक्स को प्लेट में करके फ्रिज में रख दूंगी, तो जब मेरे गेस्ट आएंगे मैं इन्हें तब इस्तेमाल करूंगी। तो ध्यान रहे फ्रेंड्स, आपको जितनी ज़रूरत है आप बना सकते हैं और आप बाकी की बची अपने गेस्ट के आने पर तभी तलकर गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं। तो देखें फ्रेंड्स, ये मेरी फूल गई हैं बिना बेकिंग पाउडर, बिना बेकिंग सोडा या आटा बेसन, हमने इसमें कुछ भी इस्तेमाल नहीं किया है। अब इन्हें हल्के हाथ से आराम से पलटें और अलटते पलटते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक मीडियम फ्लेम पर अच्छे से तल लें। तो देखें फ्रेंड्स, मेरी ये गोल्डन ब्राउन हो गई हैं, बहुत ही क्रिस्पी लग रही हैं। तो अब मैं इन्हें अपनी गैस पर से निकाल लूँगी। तो एक प्लेट में मैं अपनी सारी स्टिक्स को निकाल लूँगी। आप इसके लिए चाली वाला पलटा लें, जिससे कि हमारा जो एक्स्ट्रा घी होता है या तेल होता है वो इसमें से निकल जाता है। तो देखें फ्रेंड्स, मेरी तैयार हैं वेजी स्टिक्स। ये बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बनी है और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हैं। इसके लिए हमें पहले से कोई भी प्रिपरेशन नहीं करनी पड़ती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, अपनी फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ शेयर करें, अपने आए घर पर रिलेटिव्स को बनाकर खिलाएं और मुझे बताएं सभी को कैसी लगी। और अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर नए हैं तो ऐसी ही सिंपल और यूनिक रेसिपीज़ के लिए मेरे पेज को सब्सक्राइब और फॉलो करें। राधे राधे फ्रेंड्स।